आयोध्या में मुख्यमंत्री योगी अधितिनात एक बाद फिर से कमर खिलाने का दावा करते हुए नजर आये जब उन्होंने जी उत्रप्रदेश उत्रखंट से एक्स्क्लिउसिव बातचीत की वैसे CM योगी का आयोध्या प्रेम सिर्फ आज देखने को नहीं मिला है समय समय पर CM योगी अधितिनात का आयोध्या प्रेम देखने को मिलता रहा है वो आयोध्या धाम जाते रहे हैं उनका ये आयोध्या प्रेम जग जाहर है CM बने के बाद से CM योगी करीब 45 बार आयोध्या का दौरा कर चुके है आज CM योगी चुना प्रचार के लिए आयोध्या आए ग्राम नगरी में रोट शो किया रोट शो में विशाल जन सहलाब उम्डा आखिर योगी के आयोध्या से लगाफ का क्या कारण है इसके पीछे राज क्या चुपा है देखे इस खास रिपोर्ट में सीम योगी का अयोध्या प्रेंग पाँच साल में पैटालीस पार पहुंचे अयोध्या अयोध्या के लिए योगी का विज़न उत्तर देश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाद का अयोध्या प्रेंग जग जाहिद है सीम योगी के आदेश पर ही 2017 के बाद सी अयोध्या में भाव्य दिपोसों का शुभारंब हुआ हर साल दिवाली के मौके पर सर्यों के घाटों पर दीपो का अमेला सबस्ता है प्रगुराम के स्भाधत में लाको लाक दिए चलाया जाते है दरसर सीम योगी का विज़न प्लान अयोध्या को वैश्विक स्थर पर ले जाने का है आयोध्या में 1000 करोड रुपए के विकास कारे जारी हैं साथी 8000 करोड रुपए से ज़्यादा की योजनाओं का विजन डॉक्यमेंट तयार है भगवाण राम की नगरी आयोध्या से CM योगी को पिहद लगाव है आयोध्या का विकास मुख्यवंत्री के विकास के एजनडे में सबसे उपर है तभी तो CM बनने के बाद योगी 30 बार आयोध्या दौरे पर जा चुके हैं हालाकि CM बनने से पहले भी वो हर महीनी 2 बार आयोध्या जरूर आते थे सर्यो नगरी को विखास की धारा से जोडने के लिए سीम ने 2017 में पहली बार अयोझ्या में डीपोच्ग्सो का आगास किया 2017 के डीपोच्ग्सो में 51,000 दिये जलाए गय쪹 यथे 2018 के डीपोच्ग्सो में 2,51,000 दिये फ्रजुलित किये गये दियों के साथ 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 आयोध्या को विकास की पैचान दिलाने के लिए योगी सरकार ने हर बार आयोध्या के लिए बजट तयार किया है आयोध्या के डेवलाप्मेंट को लेकर साल 2021-22 के बजट में 140 करोड रुपे को आवंटित किये गए हैं करीब 50,000 करोड रुपे की योजनाय तयार है परेटन सुविधाओं और संदरीकरन के लिए 100 करोड रुपे संपर्क मार्क के निर्मान के लिए 300 करोड रुपे मर्यादा पुष्वत्तम श्रीराम एयरबोट के लिए 101 करोड रुपे राम सरकिट के लिए 20 करोड रुपे का बजट बनाया गया है वहीं 1100 एकड में नव्य आयोध्या को बसाने की तैयारी है बीटे 5 साल से CMU के खुद आयोध्या के विकास कावियों पर नजर रख रहे हैं ताकि आयोध्या को आध्यात्म के साथ साथ विकास के रास्ते पर भी आगे वढ़ाया जा सकी ग्यूर पॉट जी मीडिया